नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल पर। सो फ्रेंड्स, आज से Gujarat University के BCom, BBA, BCA and other commerce के इंटीग्रेटेड कोर्सेज के यहाँ पे रीशफलिंग राउंड जो है वो होने वाले हैं स्टार्ट। बीएससी के राउंड के लिए आज है यहाँ पे लास्ट डे रीशफलिंग का। अब यहाँ पर कुछ बेहद ही इंपॉर्टेंट सी नोटिस एंड इंस्ट्रक्शंस आई हैं Gujarat University की ओर से इस रीशफलिंग राउंड को लेके। जनरली यह है यहाँ पे स्पेशली बनाया गया बीएससी के लिए, लेकिन कुछ बातें यहाँ पे ऐसी इंपॉर्टेंट सी हैं कि यहाँ आप बीकॉम, बीबीए एंड बीसीए के अंदर हो एंड सेकंड राउंड में, या फिर कह सकते हैं कि रीशफलिंग राउंड में आप करना चाहते हो पार्टिसिपेट, तो उसके लिए भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सी ऐसी नोटिफिकेशंस यहाँ दी हुई हैं। अब क्या है पूरी बात जानेंगे दोस्तों सभी के सभी चीज़ों को आज की इस वीडियो में। तो फटाफट से वीडियो को लाइक एंड शेयर करके बने रहेगा वीडियो में एंड तक, ताकि हर एक बात एकदम अच्छे से आप सभी को समझ में आ सके। अब यहाँ पर फ्रेंड्स फर्स्ट यहाँ जो इंस्ट्रक्शन है यह है स्पेशली बीएससी के स्टूडेंट्स के लिए, जहाँ पे कहा गया है कि new slash fresh registration incomplete unverified application documents uploading and online successful payment of registration fees rupees 125, deadline extended up to 1st October 2021 till 11 AM, not included in first round, not verified payment pending application data and documents uploading. Note में दिया हुआ students who have application ID and password need to know to register again, यानी कि ऐसे सभी बीएससी के स्टूडेंट्स कि जिन्होंने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है या फिर कॉलेज चॉइस फिलिंग नहीं की है, जिनको स्टार्टिंग से रजिस्ट्रेशन करना है एंड 125 रुपीज़ जो भी रजिस्ट्रेशन फीस पे करनी है, उसके लिए यहाँ पर जो भी डेट है वो बढ़ाई गई है आज, यानी कि फर्स्ट ऑफ अक्टूबर सुबह 11 बजे तक। तो यहाँ पे आपने अगर आपका रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आप आज सुबह 11 बजे तक जो है वो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। जिन स्टूडेंट्स ने ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन कर लिया है एंड साथ ही साथ कॉलेज चॉइस फिलिंग भी हो चुकी है, उन सभी के लिए यहाँ फिर से रजिस्ट्रेशन करना बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। यहाँ पर बीकॉम, बीबीए एंड बीसीए के स्टूडेंट्स पूछ रहे थे कि सर क्या हमें फिर से रजिस्ट्रेशन करना होगा रीशफलिंग राउंड में जाने के लिए? तो फ्रेंड्स क्लियरली यहाँ पे मेंशन किया हुआ है कि यहाँ अगर आपके पास पहले से ही एप्लीकेशन आईडी एंड पासवर्ड है, इसका मतलब यह है कि आपने ऑलरेडी एक बार रजिस्टर कर लिया है, तो आपको अगेन रजिस्ट्रेशन करने की कोई भी ज़रूरत यहाँ पे नहीं है। तो ये थी फ्रेंड्स पहली और सबसे इंपॉर्टेंट सी ऐसी नोटिफिकेशन जो कि है बीएससी के लिए, लेकिन एप्लीकेबल होती है सभी के लिए। देन फ्रेंड्स यहाँ पे बात की जाए नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन की, तो दोस्तों क्या आप भी I P में D U JET, N P A T या फिर you get की प्रिपरेशन कर रहे हैं? अगर हाँ तो आज ही ज्वाइन कीजिए Unacademy के 2 ईयर कॉम्प्रिहेंसिव बैच को, जो कि स्टार्ट हो रहा है फर्स्ट ऑफ अक्टूबर से, टॉप फैकल्टीज के बारे में तो आप देख ही सकते हैं जो कि आपको शो हो रहा है आपकी स्क्रीन पर। इसके अलावा एक्सक्लूसिव फीचर्स जैसे कि live interactive sessions, doubt solving sessions, unlimited recorded lectures, mock test, daily practice sessions, test and personal doubt solving सब कुछ आपको मिलेगा यहाँ पे। एंड साथ ही फ्री सेक्शनल टेस्ट हर रोज शाम साढ़े चार बजे किए जाएंगे यहाँ पे ऑर्गेनाइज। एंड यहाँ पर I P MAT B B and hotel management के लिए कर सकते हैं आप Unacademy को सब्सक्राइब एंड यहाँ ज्वाइन कर सकते हैं ऑफिशियल Unacademy के टेलीग्राम चैनल को भी। I P MAT and B B A hotel management के सब्सक्रिप्शन प्लान्स आपको शो कर रहे होंगे आपको आपकी स्क्रीन पर। एंड यहाँ पे अगर आप यूज करते हैं हमारा कोड PRAWAT10 तो टेन परसेंटेज एडिशनल डिस्काउंट भी आपको मिलेगा। तो देर किस बात की, आज ही यहाँ पे ज्वाइन कीजिए Unacademy की न्यू बैच को। तो यहाँ पे कहा गया है those students who have payment regarding issues, for example who have successfully paid the registration fees rupees 125 and token fees of rupees 500 or 5000 rupees but not reflect in students login portal, then kindly send email to admbsc2021 at the rate gmail dot com with a proof of successful payment confirmed, message slash email slash screenshot along with application ID, name and working mobile number. अब यहाँ पे लॉट्स ऑफ स्टूडेंट्स ऐसे हैं कि जिन्होंने या तो रुपीस वन ट्वेंटी फाइव की जो फीस भरी थी रजिस्ट्रेशन की, या फिर जो भी उनकी टोकन फीस 500, 5000 या what ever token fees show हो रही थी यहाँ पे उनके डैशबोर्ड, वो यहाँ पे उन्होंने पे की है, लेकिन इसके बाद भी जो पेमेंट है वो आ रहा है पेमेंट पेंडिंग। तो ऐसे सभी के सभी इश्यूज के लिए यहाँ पे एक ईमेल आईडी प्रोवाइड किया गया है जो कि है A D M B S C two thousand twenty one at the rate Gmail dot com. यहाँ पे आपको जो भी प्रूफ है वो प्रूफ यहाँ मैसेज हो, ईमेल हो या स्क्रीनशॉट हो कि जहाँ पे आपका डेबिट मैसेज दिखा रहा हो कि भाई हमारे अकाउंट से जो पैसे हैं वो डेबिट हो चुके हैं, लेकिन अभी भी डैशबोर्ड पे पेमेंट जो है वो पेमेंट पेंडिंग शो कर रहा है, तो आपको इस वाले ईमेल पे जो है वो यहाँ करना रहेगा मेल। अब ये बता दूं कि ये फिलहाल के लिए है बीएससी के लिए, बीकॉम, बीबीए एंड बीसीए के लिए अलग से एक ईमेल जो है वो आज शाम तक हमें मिल जाएगा। तो बीकॉम, बीबीए एंड बीसीए वाले स्टूडेंट्स जो हैं उस वाले मेल का वेट कीजिएगा। बाकी बीएससी के अगर आप स्टूडेंट हैं एंड आपकी टोकन फीस यहाँ पे जो है वो आपने पे कर दी है, लेकिन अभी भी पेमेंट पेंडिंग शो कर रहा है, इस वाले ईमेल के ऊपर जो है वो आप कर सकते हैं यहाँ पे मेल। देन यहाँ पे एक नोट है छोटी सी कि only confirm payment message slash email with transaction ID और रेफरेंस आईडी और bank, credit card, debit card, e pay, Paytm, PayU और any other electronic transaction is are considered. OTP message will not be considered. Message जो आपका ओटीपी वाला आया है वो नहीं माना जाएगा, बट यहाँ कंफर्म मैसेज जो आपका था जहाँ पे लिखा होता है कि भाई Gujarat University के लिए यहाँ पे रुपीज़ का पेमेंट जो है वो डेबिट कर लिया गया है आपके अकाउंट से या फिर आपके यूपीआई से, सिर्फ उसी मैसेज को यहाँ पे कंसिडर किया जाएगा। आप ओटीपी वाला मेल यहाँ भेजोगे तो उसे कंसिडर ये लोग नहीं करने वाले हैं। तो इस चीज़ का जो है वो बहुत ही अच्छी तरह से जो है वो आप ध्यान रखें।
नेक्स्ट यहाँ पे इंस्ट्रक्शन हमें दी हुई है कि after the online payment of fees, students are requested to wait for at least 24 hours to reflect their payment confirmation on portal. कि पेमेंट करने के बाद स्टूडेंट्स जो हैं वो कम से कम 24 आवर्स यहाँ पे वेट करें, ये यहाँ पे उनका कहना है। अब यहाँ काफ़ी बार जो हमारी छोटी सी एक ट्रिक है पेमेंट वाली वो काम कर जाती है। क्या है ट्रिक, इसके रिगार्डिंग मैंने वीडियो बनाई थी, तो ऊपर आई बटन में या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर कमेंट बॉक्स के अंदर पिन करी हुई यहाँ पे एक कमेंट में आपको एक लिंक मिल जाएगी, जहाँ से आप उस ट्रिक को यूज़ करिए। अगर आपका पेमेंट कंफर्म हो जाता तो ठीक है, एंड नहीं हो पाता है तो इसका मतलब ये है कि सचमुच कोई ना कोई डिस्क्रिपेंसी जो है वो आपके पेमेंट में हुई है। बाकी 24 आवर्स ये वेट करने का कह रहे हैं, लेकिन अगर हमारे पास टाइम ही नहीं है 24 आवर्स का तो फिर वेट करके कुछ मतलब नहीं है। आगे यहाँ पे बात की जाए नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन की, जिसके लिए कहा है कि it is notice that most of the students who have raised the payment issue have not the above mention proof, so we can not resolve such issue through bank. From bank transaction, OTP and screenshot of similar and university is unable to rectify whether payment done or not. यानी कि ऐसे सभी के सभी स्टूडेंट्स के जिन्होंने उनकी रजिस्ट्रेशन फीस जो कि 125 रुपीज़ है या फिर टोकन फीस जो भी 500 या 5000 रुपीज़ है उसको लेके यहाँ पर जो है कि दिक्कत के बारे में बताया है, तो उन सभी स्टूडेंट्स के पास में यहाँ जो है वो कंफर्म पेमेंट, मैसेज, ईमेल या फिर ट्रांजैक्शन आईडी या फिर वॉट एवर यहाँ जो है उनका प्रूफ नहीं है। और यहाँ ये प्रूफ ना होते हुए यूनिवर्सिटी जो है वो बैंक के थ्रू डायरेक्टली कांटेक्ट नहीं कर पाएगी। तो यहाँ जो है आपको what ever kind of issue है पेमेंट के रिगार्डिंग, तो आपके पास प्रूफ होना चाहिए कि यहाँ जो है हमने पेमेंट किया है। देन आगे के इंस्ट्रक्शन की यहाँ बात की जाए तो कहा गया है students who got the admission in first round allotment but they have not confirm their admission by paying the token fees rupees 500 और 5000 refundable and और it is not credited in university bank account as per deadline, their admission related all their rights are abolished and hence their allotted admission is considered as cancelled. These students can take part in the second round as per declared schedule. ऐसी ये इंस्ट्रक्शन, ऐसी ये नोटिफिकेशन मैंने यहाँ पे काफ़ी डेडिकेटेड एंड काफ़ी सोच समझ के डिटेल में एक वीडियो बनाई थी, जहाँ पे मैंने काफ़ी डिटेल में बताया था कि किन बच्चों को जो है वो टोकन फीस यहाँ पे पे करनी है एंड किन बच्चों को टोकन फीस पे नहीं करनी है। तो यहाँ मैंने आपको क्लियरली कहा था कि आपको फर्स्ट वाली कॉलेज जो अलॉट हुई है उसकी सीट यहाँ पे बुक रखनी है, तो आप टोकन फीस पे कर दीजिए, आपकी सीट बुक रहेगी एंड आप जो है वो Resuffling Round में पार्टिसिपेट कर पाएंगे। एंड अगर आप यहाँ पे पेमेंट नहीं करते हैं तो इसका मतलब ये है कि आपने वो फर्स्ट वाली कॉलेज की सीट बुक नहीं की है एंड आप डायरेक्टली जाना चाहते हैं जाना चाहते हैं रीसफलिंग राउंड में, तो कॉलेज अगर आपको रीसफलिंग राउंड में अलर्ट हो जाती है तो, तो ठीक है, एंड नहीं होती तो फर्स्ट वाली कॉलेज से भी आप हाथ धो बैठेंगे। लॉट्स ऑफ स्टूडेंट्स ने मेरी एडवाइस मानी थी एंड वो गए थे token fee token fees pay करने, तो उनकी कॉलेज सिक्योर हो गई है। लेकिन ऐसे भी लॉट्स ऑफ स्टूडेंट्स थे कि जिन्होंने किसी और की बात मान के यहाँ पे टोकन फीस जो है वो पे नहीं की। एंड यहाँ अगर आपको रीशफलिंग राउंड में कॉलेज मिल जाती तो, तो वेल एंड गुड, एंड नहीं मिलती है तो आपकी फर्स्ट वाली कॉलेज जो है वो आपके हाथ से चली जाएगी, ऐसा क्लियरली यहाँ पे जो है वो मेंशन किया हुआ है। इसके अलावा अगर आपने फीस पे कर दी है तो, तो आपको किसी भी तरह की टेंशन लेने की यहाँ पे ज़रूरत नहीं बनती है। आगे यहाँ पे फ्रेंड्स कोई और इंस्ट्रक्शन नहीं है। एंड यहाँ कल के दिन में इश्यू किया हुआ ये सर्कुलर है एंड काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सी बातें जो हैं वो रीशफलिंग राउंड के बारे में यहाँ पे कह दी गई हैं। नो डाउट बीएससी के लिए यहाँ पे ये सर्कुलर था, लेकिन सारी की सारी बातें जो हैं वो एप्लीकेबल होती हैं सभी के सभी कोर्सेज के स्टूडेंट्स को कि जो लोग रीशफलिंग राउंड में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। एंड बेहद सारी बातों को जो है मैंने बहुत पहले ही अलग-अलग वीडियोस में, अगर आपने उन सभी वीडियोस को देख लिया है तो, तो आपको कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं होगी। लेकिन अगर आपने इग्नोर की है videos, then whatever will be happen you have to face it. Anyways friends, ये थी कुछ बेहद ही इंपॉर्टेंट सी इंस्ट्रक्शंस जो कि था मुझे बताना ज़रूरी है, एंड मैंने यहाँ पे आपको बता दिया। ज़्यादा में आप कर दीजिएगा यहाँ पे इस वीडियो को लाइक, आपके बाकी के दोस्तों के साथ कर दीजिएगा इस वीडियो को शेयर, एंड चैनल पे अगर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें Gujarat University की ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव अपडेट्स के लिए। इसके अलावा आपके कोई क्वेश्चन है बताइए मुझे नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर, सभी के सभी डाउट्स का सॉल्यूशन यहाँ पे देने की कोशिश जो है मैं यहाँ करता रहता हूँ। बस तो फ्रेंड्स इतना ही रखते हैं हमारे आज की इस वीडियो में, मिलते हैं जल्दी एक नई वीडियो में ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव अपडेट के साथ में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, वंदे मातरम।